क्या तुम हमेशा यहीं घर में रहकर बिनिया मिन और दीना के साथ खेलना चाहते हो? हाँ, मुझे दीना और बिनिया मिन के साथ खेलना बहुत अच्छा लगता है मगर मेरा भी दिल चाहता है कि तुम्हारे साथ खेलूँ लेकिन यहां नहीं, सहरा में खेलने कूदने का बड़ा मज़ा आता है गल्ला क्यों नहीं लेकर जा रहे हो? बाकी भाईयों के मुंतजिर हैं तुम लोग आज सहरा नहीं जाओगे? बस जाई रहे हम आएं ताके आप यूसुफ को हमारे साथ जाने की अजाज़त दे दे यूसुफ को हमारे साथ सहरा जाने की अजाज़त क्यों नहीं देते? ताके हमारी मदद भी करे और हमारे साथ कुछ खेल कोद भी करे सहरा खुबसूरत और खुश्बुदार रहान से भरा पड़ा है कभी तुमने रजबरी खाई है नहीं, कैसी होती है बहुत मज़दार, मुझे तो बहुत पसंद है क्या तुमने कभी ठंडे पानी के चश्मे और बहती हुई नेरे देखी है बात दर असल ये है कि यूसफ की मा नहीं है उसकी मा की वसीयत के मताबिक उसकी इफाज़त की जिम्मेदारी मेरी गर्दन पर है और फिर, और फिर माबाद का फर्ज है कि वो अपने छोड़े बच्चों का ज्यादा ख्याल रखे लोग हमें ताने देते कि क्या तुम्हारे बाप को तुम पर भरोसा नहीं है जो यूसफ को तुम्हारे साथ नहीं बेचते कम असकम आज उनके साथ जाने दें ताकि लोगों की जबाने बंद हो जाए लिया वो अभी बच्चा है मुझे उसकी आदत हो चुकी है अकर्चिस सेरा जाना और ये काम सीखना उसके हाथ में बेतर होगा लेकिन अभी गल्ले के पीछे भागना उसके बसकी बात नहीं लेकिन हम यूसफ से छोटे थे जब सेरा गए थे तुम अकेले तो नहीं गए थे मैं यूसुफ को भी आहस्ता आहस्ता सहरा की तरफ लाओंगा और ये काम सिखाओंगा लेकिन उसे यूँ अकेला भीजना मुनासिब नहीं है तो बाबा हम भी तो उसे ये काम सिखा सकते हैं और बड़े भाई की हैसियत से उसे नसियत और तर्वियत भी कर सकते हैं मेरे पास आने की जित करने लगेगा हम उसे खेल कुट में इतना मसूद रखेंगे कि आप क्यों घर की बिलकुल याद नहीं आएगी कितना मज़ा आएगा चश्मे का ठंडा पानी पीने और नहर में खेलने में हम सब भाई एक दूसरे के साथ खेलेंगे और मज़े करेंगे और कुष्टी लड़ेंगे और खाने में गरम-गरम दूद और गोश्ट हमें लगता है आपको हम पर एतमाद ही नहीं मुझे तुम लोगों पर एतमाद है लेकिन सेरा के भेडियों पर एतमार नहीं है कहीं तुम लोग खेल में मसरूफ हो गए और यूसुफ से खाफिल हो गए तो कहीं भेडिया उस पर हमला आवर ना हो जाए जैसा के खाब में चन्द भेडिये एक बच्चे के पीछे पड़े हुए थे ये तो सब बाहने हैं बाबा अच्छा वो जो आपने खुद देखा जब हमने भेडिये को मारा अगर भेडिया यूसुफ पर हमला करे तो फिर हम दर्स भाई किस दिन काम आएंगे आपका मतलब ये है कि हम इतने कमजोर हैं कि अपने भाई को भेडिये के हमले से भी ना बचा सके बाबा अगर आप कहें तो मैं भाईयों के साथ सहरा चला जाओ बेटा तुम अभी बहुत छोटे हो तुम्हें बच्चों के साथ केलना चाहिए लेकिन बाबा अब मैं बड़ा हो गया हूँ मेरा दिल चाहता है कि अपने बड़े भाईयों के साथ खेलूँ इनके साथ सहरा जाने की इजाज़त दे दीजिए ना अब क्या कहेंगे यूसुफ भी हमारे साथ जाना चाहता है हाँ बाबा यूसुफ को हमारे साथ सहरा जाने की इजाज़त दे दीजिए मैं दर्खास करता हूँ बाबा कि इजाज़त दे दे कि मैं अपने भाईयों के साथ सहरा चला जाओं बाबा मैं इल्तेजा करता हूँ ठीक है चले जाओ बाबा जिल्दा जाओ आप पर दुरु दो बाबा बहुत शुक्रिया बहुत खुब चलो यूसुफ चले जर्ण रुकू यूसुफ को तैयार करने तो इधार आओ बिटा यूसुफ का खयाल रखना उसे तुम्हारी तरह सक्तियों की आदत नहीं है अरे मां क्यों परेशान होती हो हम उस पर कोई आच नहीं आने देंगे अरे मां क्यों परेशान होती है